लक्ष्मीकांत वीडियो के कंपनी रूल को डिस्कस करते हैं, जितने भी एक्ट थे उसको डिस्कस करते हैं।
इंपॉर्टेंट जो भी लाइंस होगी उसको मैं आपको हाईलाइट करवा दूंगा, ठीक है, ताकि आपको अच्छे से याद भी रहें, ठीक है। आइए तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। तो इंट्रोडक्शन फ्रेंड्स, सबसे पहले देखिए 1600 के लगभग British as a trader Bharat में आए थे, ठीक है। क्वीन एलिजाबेथ ने चार्टर दिया था ईस्ट इंडिया कंपनी को। क्वीन एलिजाबेथ ने इन कंपनी को परमिशन दी थी कि आप ट्रेड कर सकते हो इंडिया में। उसके बाद 1765 एडी में इस कंपनी को परमिशन मिली और उसी परमिशन को बोला गया फ्रेंड्स दीवानी, ठीक है। तो दीवानी कब मिली इस कंपनी को? 1765 में, ये एक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और शाह आलम जो मुग़ल एम्परर थे उन्होंने दीवानी दी थी, ठीक है, बंगाल, बिहार, उड़ीसा में, ठीक है, ये दीवानी दी गई। तो इनको ये राइट्स दिए गए सिविल जस्टिस के और रेवेन्यू जस्टिस के, ठीक है। तो अब फ्रेंड्स, तो अब ब्रिटिश का जो कैरियर यहाँ से शुरू होता है, ठीक है। 1858 में सिपाही म्यूटिनी शुरू हो गई थी, इसे फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस का भी कहा जाता है, ठीक है। तो इसके चलते ईस्ट इंडिया कंपनी को हटा दिया, ठीक है। तो और ब्रिटिश क्राउन डायरेक्ट कंट्रोल ले लिया ब्रिटिश क्राउन ने इंडिया का, ठीक है। तो ये ब्रिटिश क्राउन जो था ये अब चलेगा 1947 तक। तो कंपनी रूल 1773 से लेके 1858 तक चला, ठीक है। फिफ्टी, 1858 में सिपाही म्यूटिनी के चलते वहाँ पे कंपनी रूल को हटा दिया गया, तो सीधा डायरेक्टली कंट्रोल कर किया ब्रिटिश क्राउन ने, ठीक है। 1858 से 1947 तक ये रूल चलता है। तो फिर फ्रेंड्स हमारा देश आज़ाद हुआ तो एक constitution की ज़रूरत पड़ी, तो उस constitution को ड्राफ्ट करने के लिए एक कमेटी बैठी, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली को बनाया गया 1946 में। तो फाइनली हमारा constitution फोर्स में आया 26 जैन 1950 को। और फ्रेंड्स constitution, constitution बना, इंडियन constitution को बनने में बहुत सारी चीज़ें हुई, है ना। जब इंडियन का, हमारा इंडियन constitution तैयार हुआ तो बहुत सारी चीज़ें हुई बैकग्राउंड में, ठीक है। उस बैकग्राउंड में जो चीज़ें हुई जिन्होंने हमारे देश के एडमिनिस्ट्रेशन का लीगल फ्रेमवर्क और उसको लीगल शेप दिया, ठीक है। तो लीगल फ्रेमवर्क एकदम से नहीं बना, उसमें उसके पहले बहुत सारे इवेंट हुए हैं, ठीक है। बहुत सारे इवेंट हुए जिनको हमने अब समझना है, ठीक है। तो कुछ इवेंट जो हुए वो कंपनी रूल में हुए, ठीक है। 1773 से 1858 तक जो कंपनी रूल चला उसमें बहुत सारे इवेंट हुए, और कुछ इवेंट जो हुए वो क्राउन रूल में हुए, ठीक है, 1858 से 1947 तक, ठीक है। तो ये कंपनी रूल और क्राउन रूल इन दोनों के बीच में जो इवेंट हुए उसको समझना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। तो आइए अब उसके बारे में बात करते हैं। कंपनी रूल 1773 से 1858 तक और क्राउन रूल 1858 से 1947 तक चला, ठीक है। तो आइए अब कुछ डिस्कस करते हैं हम, ठीक है, रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 के बारे में।
रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 की सबसे पहली इंपॉर्टेंस ये है कि ये पहला कदम था ब्रिटिश सरकार का जिससे ईस्ट इंडिया कंपनी के अफेयर को कंट्रोल किया जा सके, ईस्ट इंडिया कंपनी के ऊपर थोड़ी सी लगाम लगाई जा सके, उनके फंक्शन को रेगुलेट किया जा सके, ठीक है। तो सेकंड बात ये है कि पहली बार ईस्ट इंडिया कंपनी पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेशन फंक्शन को शेप दिया गया, ठीक है। जो इंडिया एडमिनिस्ट्रेशन को सेंट्रलाइज हो, एक सेंट्रल तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन हो, ये रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 की सबसे बड़ी इंपॉर्टेंस थी थ्री, ठीक है। तो आइए अब बात करते हैं feature of this act. Feature of this act में सबसे पहले गवर्नर ऑफ बंगाल को एक उपाधि दी गई, ठीक है, वो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, ठीक है। तो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के लिए एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल बनाई गई जिसमें 4 मेंबर थे, ठीक है। और फर्स्ट गवर्नर जनरल जो था वो कौन सा था? Lord Warren Hasting. First governor general of Bengal कौन था? लॉर्ड वारेन हेस्टिंग, ठीक है। अब जो गवर्नर होगा बॉम्बे प्रेसिडेंसी का, जो गवर्नर होगा मद्रास प्रेसिडेंसी का, ठीक है, वो रिपोर्ट करेगा गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को, ठीक है। तो पहले ये इंडिपेंडेंट थे, लेकिन अब गवर्नर जो जनरल जो बंगाल का है, ठीक है, वो सुप्रीम है और ये दो इनके सबऑर्डिनेट प्रेसिडेंसी थे, ठीक है। इसी एक्ट में बोला गया एक सुप्रीम कोर्ट बनाया जाएगा, ठीक है, वो सुप्रीम कोर्ट कलकत्ता में बनाया जाएगा, ठीक है। इसमें एक चीफ जस्टिस और 3 और जजेस होंगे और ये सुप्रीम कोर्ट एस्टेब्लिश किया गया 1774 में, ठीक है। अब इसमें यह भी कहा गया जो भी ईस्ट इंडिया कंपनी में काम कर रहा है, है ना, या यहाँ पे कोई ब्राइब ना ली जाए, ठीक है, कोई प्राइवेट ट्रेड नहीं करेगा कोई जो भी ईस्ट इंडिया कंपनी में काम कर रहा है, ठीक है। तो अब इसमें ब्रिटिश जो हुकूमत जो थी, ठीक है, उसने कंट्रोल बढ़ा लिया गया कंपनी रूल में, ठीक है। अब उनसे ये कहा गया, जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर से ये कहा गया कि जो रेवेन्यू मैटर में, सिविल मैटर में, मिलिट्री मैटर्स में, ठीक है, तो आप एक रिपोर्ट तैयार करेंगे तो वो हमें सबमिट करवाएंगे, ठीक है। तो ये क्या कर रहे थे, ये अपना कंट्रोल जो है ये कंपनी रूल में बढ़ाया गया, ठीक है, जो रेगुलेटिंग एक्ट है 1773 में, ठीक है। तो ये था फ्रेंड्स रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 73, 1773 हो गया अमेंडिंग एक्ट ऑफ 1781, ठीक है। तो अब ये बोला गया कि रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 में कुछ कमी है, ठीक है, उन कमियों को हटाना है। तो उस कमी को हटाने के लिए लाया गया अमेंडिंग एक्ट ऑफ 1781, ठीक है। तो अमेंडिंग एक्ट ऑफ 1781 को एक्ट ऑफ सेटलमेंट भी कहा जाता है, ठीक है। इसमें क्या-क्या चेंज लाई गए इसे देखते हैं अब, ठीक है।
अमेंडिंग एक्ट ऑफ 1781 जो है, इसमें चेंज किया गया ज्यूरिडिक्शन ऑफ सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है। इसमें ज्यूरिडिक्शन ऑफ सुप्रीम कोर्ट में काफ़ी इफेक्ट डाला इस अमेंडिंग एक्ट ऑफ 1780 1781 में, ठीक है। तो क्या क्या असर डाला? गवर्नर जनरल और उसकी काउंसिल जो थे, ठीक है, ये ऑफिशियल कैपेसिटी में अगर काम कर रहे थे, ठीक है, अगर ऑफिशियल कैपेसिटी में काम कर रहे हैं गवर्नर जनरल और उसके ऑफिशियल, ठीक है, तो उस काम में सुप्रीम कोर्ट का कोई भी दखल नहीं होगा, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट उसमें कोई भी दखल अंदाजी नहीं करेगी अगर वो ऑफिशियल कैपेसिटी में काम कर रहे हैं। अगर सर्वेंट जो ऑफिशियल काम कर रहे हैं, है ना, तो एक जो भी ईस्ट इंडिया कंपनी में सर्वेंट अगर ऑफिशियल काम कर रहे हैं तो उसमें भी सुप्रीम कोर्ट कोई भी मुकदमा इन पे नहीं कर सकती, ठीक है। हाँ, अगर वो कोई पर्सनल काम कर रहे हैं तो उसमें सुप्रीम कोर्ट का मुकदमा हो सकता है, लेकिन अगर वो कोई ऑफिशियल काम कर रहे हैं तो उसमें सुप्रीम कोर्ट कोई भी मुकदमा नहीं कर सकती। ये एक सबसे बड़ा चेंज आया अमेंडिंग एक्ट ऑफ 1781 में। अब इसमें यह भी कहा गया कि रेवेन्यू मैटर पे भी सुप्रीम कोर्ट डिसीजन नहीं लेगा, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कलकत्ता के प्रेसिडेंट के ऊपर पूरा कंट्रोल, ठीक है। लेकिन अब ये कहा गया कलकत्ता में कोई भी केस आता है, ठीक है, जैसे नॉर्मल लोगों को कोई भी केस आता है, मान लेते हैं हिंदू से रिलेटेड कोई केस आया, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट पे अगर ये ऐसा केस आता है तो उसको हिंदू लॉ के हिसाब से डिसाइड करेगा सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। तो अगर मुस्लिम के हिसाब से कोई केस आया, ठीक है, अगर मुस्लिम का ऐसे कोई होता है ना केस आया मुस्लिम के हिसाब से, तो उसको मुस्लिम या मोहम्मडन लॉ के हिसाब से डिसाइड करेगा सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। कलकत्ता में जितने भी लोग रह रहे थे, ठीक है, उनके ऊपर अब सुप्रीम कोर्ट का जुरिडिक्शन था, ठीक है। तो ऐसे कोई हिंदू का कोई केस आता है तो हिंदू का अगर ऐसे कोई केस आया तो उसका हिंदू लॉ के अकॉर्डिंग उसका डिसीजन लिया जाएगा। अगर मुस्लिम का कोई केस आता है तो उसे मुस्लिम लॉ के अकॉर्डिंग वो डिसीजन लिया जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स फोर्थ पॉइंट में ये लिखा गया है, अगर प्रोविंशियल कोर्ट कोई डिसीजन लेता है, ठीक है, प्रोविंशियल कोर्ट अगर कोई डिसीजन देता है, उसके अगेंस्ट में कोई अपील फाइल होती है अगर, तो वो अपील जो है वो गवर्नर जनरल इन काउंसिल के पास जाएगी, ना कि सुप्रीम कोर्ट के पास, ठीक है। तो फिर से इसको देखते हैं, प्रोविंशियल कोर्ट अगर कोई भी डिसीजन देता है उसके अगेंस्ट में कोई भी अपील फाइल होती है तो वो जाएगी गवर्नर जनरल इन काउंसिल के पास, ना कि सुप्रीम कोर्ट के पास, ठीक है। लास्ट पॉइंट ये कह रहा है प्रोविंशियल कोर्ट एंड काउंसिल के रिलेटेड कोई भी लॉ बनाना है वो बनाने की ताकत भी गवर्नर जनरल इन काउंसिल के पास है, ना कि सुप्रीम कोर्ट के पास। तो ये था फ्रेंड्स अमेंडिंग एक्ट ऑफ 1781, ठीक है। उम्मीद करूँ आपको अच्छी समझ में आया होगा। तो आइए अब आगे नेक्स्ट देखते हैं पीट्स एक्ट ऑफ इंडिया को।
पिट्स एक्ट ऑफ 1784 की अगर बात करें, सबसे पहले बात करें इस पिट्स एक्ट ऑफ 1784 को ब्रिटिश पार्लियामेंट में पहली बार इंट्रोड्यूस किया गया था विलियम पिट, ठीक है, जो प्राइम मिनिस्टर थे उनके द्वारा इसको फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस किया गया था पार्लियामेंट में, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट को अगर आप देख रहे हो तो इसमें लिखा है कमर्शियल एंड पॉलिटिकल फंक्शन को इसमें थोड़ा अलग अलग किया गया, ठीक है। जो कमर्शियल फंक्शन जो हैं वो रहे कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के पास, ठीक है, जो हमने कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को पहले भी पढ़ा है। लेकिन जो पॉलिटिकल फंक्शन जो हैं, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी के, वो चले गए, एक नई बॉडी बनाई गई, ठीक है। तो ये पॉलिटिकल फंक्शन जो नई बॉडी बनाई गई बोर्ड ऑफ कंट्रोल, ये उसके पास चले गए, ठीक है। ये बोर्ड ऑफ कंट्रोल भी लंदन में बैठते थे, ठीक है। तो उसके बाद, ठीक है, इससे क्या हुआ कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल जो थी उसको ताकत मिली, जितने भी civil government, military government, revenue control, ठीक है, इन सब चीज़ों को डिसाइड करने की ताकत आ गई किसके पास, बोर्ड ऑफ कंट्रोल के पास, ठीक है। जैसे कि हम देख रहे हैं ईस्ट इंडिया कंपनी के पास अब सिर्फ कमर्शियल पावर ही बची थी, ठीक है फ्रेंड्स। अब पहली बार ईस्ट इंडिया कंपनी को इंडिया में इसको बोला गया ब्रिटिश पोजीशन इन इंडिया, ठीक है, और बोला गया ब्रिटिश गवर्नमेंट को सुप्रीम कंट्रोल मिल गया कंपनी अफेयर का, ठीक है। कंपनी अफेयर के ऊपर और एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर सुप्रीम कंट्रोल जो है वो मिल गया ब्रिटिश गवर्नमेंट को, ठीक है। ये कंट्रोल मिला बोर्ड ऑफ कंट्रोल के थ्रू। अब ईस्ट इंडिया कंपनी के बहुत सारी ताकत जो थी वो छीन ली गई ब्रिटिश क्राउन के द्वारा, ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। तो ये था फ्रेंड्स पिट्स एक्ट ऑफ 1784, ठीक है। सबसे पहले एक्ट ऑफ 1786 की हम बात करें तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बनाया गया, ठीक है। लॉर्ड कॉर्नवालिस 1786 में गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बने और उन्होंने बोला कि आप मेरी दो शर्त मानेंगे तो मैं इस पोस्ट को लूँगा, ठीक है। तो पहली शर्त जो थी लॉर्ड कॉर्नवालिस ने रखी कि कुछ केसेस में जो गवर्नर जनरल की जो काउंसिल है, जो चार मेंबर की जो काउंसिल है, अगर इनकी परमिशन ना भी हो तो मैं इस काउंसिल के डिसीज़न को ओवरराइड कर सकता हूँ, ओवरराइड करने का डिसीज़न लेना चाहूँगा। ये इसकी पहली शर्त थी लॉर्ड कॉर्नवालिस की, ठीक है। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने दूसरी शर्त रखी कि कमांडर इन चीफ उसको डिक्लेयर किया जाए, जितनी भी ब्रिटिश जो भी फोर्सेज हैं, ठीक है, उसका commander in chief Lord car Lord Cornwallis होंगे, ठीक है। ये उसकी दूसरी शर्त थी। तो ये इंपॉर्टेंट चेंजेस किए गए 1786 के एक्ट में, ठीक है। तो आइए अब बात करते हैं हम चार्टर एक्ट ऑफ 1793 की।
अगर चार्टर एक्ट ऑफ 1793 की अगर बात करें तो सबसे पहली चीज़ क्या हुई, जो लॉर्ड कॉर्नवालिस की को जो ताकत दी गई थी, ठीक है, जो काउंसिल के एडवाइसेस को ओवरराइड की ताकत दी गई थी उसको, ठीक है, ये ताकत अब सारे फ्यूचर गवर्नर जनरल को दी गई, ठीक है। उसी तरह से प्रेसिडेंसी में भी वो प्रेसिडेंसी ऑफ मद्रास, ठीक है, प्रेसिडेंसी ऑफ बॉम्बे में जो गवर्नर थे उनको भी ये ताकत दी गई, ठीक है। सबसे पहले तो यही काम हुआ 1793 के चार्टर एक्ट में। दूसरा काम ये हुआ, मद्रास प्रेसिडेंसी और बॉम्बे प्रेसिडेंसी के ऊपर थोड़ा शिकंजा कसा गया। अब बॉम्बे और मद्रास प्रेसिडेंसी की ताकत जो थी वो भी गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के पास आ गई, ठीक है। और तीसरा काम जो हुआ वो ट्रेड मोनोपोली जो थी वो ट्वेंटी ईयर तक एक्सटेंड की गई, ठीक है। तो सबसे इम्पोर्टेंट बोर्ड ऑफ कंट्रोल और जो भी स्टाफ उनके साथ काम कर रहा था उनकी सैलरी, उनका जितना भी खर्चा, ठीक है, जितना भी उसका खर्चा होगा वो अब पे किया जाएगा इंडियन रेवेन्यू से, ठीक है। तो वो काफ़ी हाई फाई ज़िंदगी जीते थे, ठीक है। तो काफ़ी ये भी एक काफ़ी चेंजेस लाई गई चार्टर एक्ट ऑफ 1793। तो सबसे पहले इस एक्ट में ट्रेड मोनोपोली को अबोलिश कर दिया गया, ठीक है। जो ट्रेड मोनोपोली जो थी ईस्ट इंडिया कंपनी की उसको बिल्कुल अबोलिश कर दिया गया। और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बोला गया कि टी के ऊपर आपकी मोनोपोली है, ठीक है, बाकी सब उसको, बाकी सबकी अबोलिश कर दी गई, ठीक है। अब ये बोला गया कि ब्रिटिश क्राउन जो है वो मालिक है ईस्ट इंडिया कंपनी के, ठीक है। जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो उसको को उसका मालिक जो कौन है वो ब्रिटिश क्राउन है, ठीक है। तो उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप जो था, क्रिश्चियन मिशनरीज को बोला गया कि आप इंडिया में आके अपने अपने धर्म का प्रचार कर सकते हो, ठीक है। ये भी चार्टर एक्ट ऑफ 1813 में ये भी बोला गया, ठीक है। और आगे है, अब ये भी बात की गई जो ब्रिटिश टेरिटरी जो है, ठीक है, उन जगहों पे वेस्टर्न एजुकेशन दी जाएगी, ठीक है, उस जगह में वेस्टर्न एजुकेशन फैलाई जाए, ठीक है। अब लोकल गवर्नमेंट को बोला गया कि आप भी लोगों पे टैक्स लगा सकते हो, ठीक है, ये लोकल गवर्नमेंट भी टैक्स इम्पोज कर सकती है लोगों में, ये भी बोला गया चार्टर एक्ट ऑफ 1830 में, ठीक है। तो ये था फ्रेंड्स चार्टर एक्ट ऑफ 1813। तो आप बात करते हैं चार्टर एक्ट ऑफ 1833, ठीक है। चार्टर एक्ट ऑफ 1833 की अगर बात करें तो सबसे पहले काम जो हुआ वो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का दर्जा दे दिया गया, ठीक है। और पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बने लॉर्ड विलियम बेंटिक, ठीक है। उसके बाद जो भी सिविल पावर थी, मिलिट्री पावर के ऊपर जो कंप्लीट अथॉरिटी जो थी, वो फुल अथॉरिटी किसके पास आ गई, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के पास, ठीक है। और जो बॉम्बे बॉम्बे में प्रेसिडेंसी, मद्रास प्रेसिडेंसी के पास जो छोटी मोटी पावर भी थी, ठीक है, वो भी उसके हाथों से छीन ली गई और वो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के पास आ गई, ठीक है। उसके बाद इससे पहले जो भी लॉ बने, ठीक है, अब उसको बोला गया रेगुलेशन, ठीक है। और इससे आगे जो भी लॉ बनेंगे और उसको क्या बोला जाएगा, एक्ट, ठीक है। ये भी आपकी बुक में ये लिखा गया है, ठीक है।
ईस्ट इंडिया कंपनी पहले क्या थी, कमर्शियल कंपनी थी, है ना, टी और चाइना के साथ वो ट्रेड कर सकती थी, लेकिन अब वो ये भी नहीं कर सकती थी, ठीक है, ये भी उससे छीन ली गई, ठीक है। अब ईस्ट इंडिया कंपनी के पास सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव का थोड़ा बहुत काम बचा था, ठीक है, उसके ऊपर थोड़ी बहुत अथॉरिटी थी एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर, ठीक है, और ट्रेड वगैरह उनसे छीन लिया गया, ठीक है। और उसके बाद जो इम्पोर्टेंट काम हुआ इस चार्टर एक्ट ऑफ 1833 में, ये बोला गया एक ओपन कंपटीशन किया जाएगा, ठीक है, और कहा गया इंडिया को आप किसी भी तरीके की पोस्ट पे, ठीक है, अब ये कहा गया कि इंडिया को आप किसी भी तरीके की पोस्ट या एम्प्लॉयमेंट करने से नहीं रोक सकते, ठीक है, अब नहीं रोकेंगे इंडिया को किसी भी एम्प्लॉयमेंट करने में, ठीक है, या किसी भी पोस्ट में जाने के लिए नहीं रोकेंगे, ठीक है। ये था हमारा चार्टर एक्ट ऑफ 1833, ठीक है। उम्मीद करता हूँ चार्टर एक्ट ऑफ 1813 और 1833 आपको अच्छे से डिटेल में समझ में आया होगा, ठीक है।
तो अगर सबसे पहले बात करें चार्टर एक्ट ऑफ 1853 की, तो गवर्नर जनरल काउंसिल है, इसके लेजिस्लेटिव फंक्शन को और एग्जीक्यूटिव फंक्शन को सबसे पहले सेपरेट किया गया, अलग किया गया, ठीक है। लॉ बनाने के लिए सिक्स न्यू मेंबर को अपॉइंट किया गया, ठीक है, और इन्हीं मेंबर को बोला गया लेजिस्लेटिव काउंसलर, ओके। तो इसके लिए आपके सेपरेट गवर्नर जनरल लेजिस्लेटिव बन गया, ठीक है, जिसको बोला गया इंडियन सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल, ठीक है। तो पहले पॉइंट में ये एक्सप्लेन किया। तो सेकंड में ये बोल रहा है, ये बोला गया आपकी सिविल सर्विसेज की पोस्ट है ब्रिटिशर के साथ साथ इंडियन भी दे सकते हैं, ठीक है। अगर कोई इंडियन सेलेक्टेड होता है इसमें तो उसको हायर लेवल की पोस्ट भी दी जाएगी, ठीक है, उसको हायर लेवल की पोस्ट में भी बिठाया जाएगा, ये कहा गया है सेकंड वाले पॉइंट में, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए, तो इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करने के लिए एक कमेटी बनाई गई, ठीक है, उस कमेटी का नाम था मकेले कमेटी, ठीक है, और इस कंपनी को अपॉइंट किया गया 1854 में, ठीक है। इसके बाद कंपनी का रूल, ठीक है, कंपनी रूल को इंडिया में रहने की परमिशन तो दी गई, लेकिन विदाउट ए टाइमलाइन, बिना आगे टाइमलाइन नहीं बताया, सिर्फ उनको परमिशन दी गई, ठीक है। पहली बार एक्ट ऑफ 1853 में कहा गया जो इंडियन सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल हैं उसमें थोड़ी बहुत लोकल रिप्रेजेंटेशन भी दी जाए, ठीक है। तो ये फर्स्ट टाइम ऐसा कहा गया कि जो लोकल रिप्रेजेंटेशन भी होने चाहिए, ठीक है, इंडियन सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में, ठीक है। ये बोला गया सिक्स मेंबर जो आप लंदन से बुला रहे हो, ठीक है, तो थोड़े मेंबर यहाँ से भी बुलाओ, ठीक है। जो सिक्स मेंबर आप अपॉइंट करोगे इंडियन सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में, उन सिक्स मेंबर में से फोर मेंबर इधर से अपॉइंट करो, ठीक है। वो जो फोर मेंबर होंगे वो किधर से होंगे, ठीक है, जो प-, जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है मद्रास की, बॉम्बे की, प्रोविंशियल गवर्नमेंट आगरा की, बंगाल की, ठीक है, इन चारों प्रोविंशियल गवर्नमेंट से, ठीक है, एक एक मेंबर को उठा लो, ठीक है। बाकी जो चार मेंबर, जो बाकी जो दो मेंबर बचेंगे वो आप लंदन से भेज दो, ठीक है। तो ये फर्स्ट टाइम ऐसा किया गया कि रिपर-, लोकल रिप्रेजेंटेशन भी सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में बिठाए गए, ठीक है। तो ये था फ्रेंड्स हमारा चार्टर एक्ट ऑफ 1853, ठीक है। इसी के साथ हमारा जो कंपनी रूल जो है वो खत्म होता है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे क्राउन रूल की, ठीक है। तो क्राउन रूल स्टार्ट होगा नेक्स्ट वीडियो से। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।